पूबी की शुरुवात पे हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम एंडी सेक्स है एंडी का एक सेफ बॉइफ्रेंड है जिसका नाम नेट है एंडी नेट के साथ ही उसके अपार्टमेंट में रहती है एंडी ने नोर्थ फेस्टन यूनिवर्सिटी से एक जर्निलिस्ट की पढ़ाई की है और अब उसे एक नौक रिचाहिए एंडी का आज एक इंटर्व्यू होता है रनवे नामा के एक फेमस मैगजीन कमपनी में एंडी जब रनवे मैगजीन में जाती है तो सबसे पहले उसकी मलागात होती है एमिली से जो मिरांडा प्रिष्टली की सीनियर एसिस्टन्ट है अब सबसे पहले मिरांडा जो की रनवे मैगजीन की एडिटर इनचीफ है और एमिली उसकी सीनियर एसिस्टन्ट है एंडी का अज इंटर्वियू था मिरंड़ा की जूनियर इसिस्टेंट के रूप में अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मिरंडा ने दर्जन ओ जूनियर इसिस्टेंट को जॉब से निकाल दिया था क्योंकि वो अपने काम में परफेक्ट नहीं थी यहां एमिली एंडी को बताती है कि इस जूब के लिए लाखों लड़किया मरती है अब इससे हम समझ पाते है कि रनवे मैगजिन कितनी बड़ी और फेमस कमपनी है साथ ही यह जूब भी हाई सैलरी वाली थी यहां एमिली को एक मैसिज मिलता है जिसमें उसे पता चलता है कि मिरांडा आ रही है यह सुनते ही रनवे मैगजिन के सभी वरकर्स एटेंसर हो जाते हैं और अपना काम करने लगते है एंडी एमिली से पूछती है कि मिरांडा कौन है इस पर Emily N.D. पर भड़क जाती है और कहती है कि क्या तुम्हें इस company की editor-in-chief के बारे में नहीं पता तब तो तुम्हें ये job नहीं मिलने वाली है दूसरी तरफ Miranda उपर आने के लिए lift पकरती है कि तब ही दूसरी ओरत Miranda को sorry बोलती है और इस lift से निकल जाती है ऐसा इसलिए होता क्योंकि Miranda थोड़ी moody है और थोड़ी साही को है जैसे कि कोई boss अपने बरकर्स को सताता है हैरे Miranda पर पहुंचती है तो Emily उसे आज के सारे appointment और काम revise कराती है Miranda की नजर N.D. पर जाती है और कहती है कि ये कौन है Emily बताती है कि human resource वालों ने junior assistant की job के लिए इसे भेजा है पर ये बेकार है Miranda कहती है कि इसे interview के लिए अंदर भेजो एंडी अंदर जाती है तो Miranda से घूरने लगती है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि runway magazine एक fashion designing company है और यहां काम करने वाला हर एक worker बहुत ही लहज़े और अपने fashion sense को संभाल कर आता है पर एंडी यहां आई थी जैसे वो किसी journalist की job के लिए यहां आई हो यहां Miranda एंडी से दो-तीन सवाल पूछती है जैसे कि क्या तुमने runway magazine के बारे में सुना है यह मेरे बारे में इस पर एंडी कहती है कि नहीं Miranda एंडी से यह सब इसलिए पूछती है क्योंकि अगर एंडी मिरंडा के बारे में जानती तो वो job interview के लिए इस तरह के dress up में कभी नहीं आती एंडी मिरंडा से कहती है कि उसने college journalist में national competition जीता है इस पर से मिरंडा को जरावी फर्क नहीं पड़ता क्योंकि runway magazine नामा के fashion designing company में journalist की जरूरत है ही नहीं इसलिए मिरंडा interview को खत्म करती है जाते जाते एंडी मिरंडा से कहती है कि मैं smart हूँ अगर आप यह job मुझे दे देंगी तो मैं जल्द ही सीख जाऊंगी इतने में नाईजेल आ जाता है जो की runway magazine के बड़े workers में आता है विल्कुल मिरंडा की तरह यहां मिरंडा एंडी पर देहां नहीं देती जिसके बाद एंडी यहां से चली जाती है कुछ दिर बाद Emily एंडी के पास आती है और उसे बताती है कि उसे यह जौब मिल गई है अब आप यह सोच रहे होंगे कि मिरंडा ने एंडी को यह जौब कैसे दे दी तो दोस्तो इसका जवब आपको आगे ही मिलेगा जौब मिलने की बात एंडी अपने दोस्त लिली, डग और अपने बॉइफ्रेंड नेट को बताती है एंडी के दोस्तो और बॉइफ्रेंड एंडी को इतनी हाइप पेंग जौब के लिए कॉंग्रेचुलेट करते है अगर इस वच्छे बच के पंद्रे मिलेट पर ही एंडी को एंडी को कॉल आ जाता है जहाएं एंडी एंडी से कहती है कि उसे आते हुए इस्टारवक्स कोफी लानी होंगी एंडी जदे ज़ी रेटी हो जाती है और जाते हुए कोफी लेती है दूसरी तरफ मिलेट अपने ओफिस पहुँच चुकी थी जहां मिरंडा को अपनी कॉफी नहीं रिखती कुछी देर में एंडी यहां पहुँच जाती है जिसके बाद एमिली उसे कहती है कि अगर उसे यहां टिक ना है तो उसे परफेक्ट होना पड़ेगा हर चीज में इसके बाद एमिली मिरंडा को उसकी कोफी देती है और एंडी को उसका काम समझाती है और बताती है कि फोन जब भी रिंग होगा उसे हर बार रिसीव करना होगा इनी कुछ बातों की बीच एमिली एंडी से अपनी वास जेर करती है और बताती है कि वो मिरांडा के साथ पेरिश के फैसन बीक में जाएगी जहां बहुत अमीर और बड़े लोग होंगे और बड़ी पार्टिया होंगी इसके बाद एमिली यहां से चले जाती है जिसके बाद पुरांत नाइजल आयाता है और उसे ओफिस में पहनने के लिए हील्स देता है पहले तो एंडी उने एक्सेप्ट नहीं करती है और कहती है कि मैं जैसी हूँ वैसे ही मिरांडा ने मुझे यह जब दी है मुझे हील्स की जरूरत नहीं है नाइजल तब भी एंडी को यह हील्स दे देता है मीनवाइल मिरांडा एमिली को पुकारती है पर एमिली यहां नहीं थी नाइजल एंडी से कहते हैं कि वो तुम ही बुला रही है एंडी अंदर जाती है तुम मिरांडा उसके जूतू की तरफ देखने लगती है और कहती है मिश्टर डिमार्ची को फोन लगाओ एंडी बहार आती है और सबसे पहले हील्स पहनती है जो नाइजल ने दी थी मिरांडा फिर से एंडी को वाज देती है और कहती है कि क्या तुमने मिश्टर डिमार्ची को कॉल लगाया एंडी घवरा जाती है क्योंकि उससे यह सब नहीं पता था इतने में Emily यहां आ जाती है और Mr. Dimarchi को फोन लगा कर Miranda को बताती है फिरहाल तो एमिली एंडी को बचा लीती है इसके बाद Miranda एंडी को श्टारवक्स कोफी और कुछ शोपिंग के लिए भेजती है एमिली एंडी को इंस्ट्रक्ट करती है और मीरांडा द्वार का पखा गया हर सामान का लगा लेती है इस सब के बद एमिली और बागे सभी वर्गर्स का लज़ टाइम होता है एमिली के बद एंडी लंच के लिए जाती है जहां उसे नाईजिल मिलता है इससे पहले कि एंडी अपना लंच ओपर करती नाइजल को मिरांडा के एक मैसिज मिलता है जिसमें उन्हें पता चलता है कि मिरांडा इन्हें बुला रही है यह दोनों एलिवेटर में जाते हैं जहां इनकी मुलाकात एलिवेटर के चेर्मेन इर्व रेवेटर से होती है आगे बढ़ने से बहले मैं एलिवेटर के बारे में बता देता हूँ तो एलिवेटर के एक पब्रिकेशन कमपनी होती है जिसमें रनवे मैगजिन सामिल है है बैक टू दा स्टोरी यह नायचल इर्व को एंडी से इंट्रिड्यूस कराता है और बताता है कि यह मिरांडा की नई जूनियर एसिस्टेंट है इर्व एंडी को उसकी जोब के लिए कॉंग्रेश चुलेट करता है और कहता है कि इस जोब को पाने के लिए लाखों लड़किया मरती है जितना सब कुछ एंडी के साथ यह हो रहा था एंडी भी यह बात समझ गई थी खैर यह दोनों मिरांडा के पास पहुंचते हैं यहां एक वर्कर मिरांडा को दो वेल्ट दिखाती है और कहती है कि इनमें से कौन सा ठीक रहेगा अब यह दोनों बेल्ट एक जैसी दिख रही थी इसलिए एंडी हस पड़ती है और कहती है कि यह दोनों सेम है इनमें से किसी एक को चूश करने की क्या जरूवत है कोई भी चूश कर सकते हैं मिरंडा को यह सब अच्छा नहीं लगता जिसके बाद वो एंडी को काफी कुश सुना देती है और कहती है कि यह दोनों सेम नहीं है इसी रात एंडी अपने फर्स्ट डे जोव एक्स्पीरियंस को नेट के साथ सेयर करती है और उसे बताती है कि उसकी बोस यानी मिरंडा कैसी है अगले दिन एंडी अपने जोव पर जाती है मिरंडा आती है और अपना कोट एंडी की डेस्क पर डालती है यहीं सिलसिला महीनों तो चलता है मिरंडा आती है अपना कोट एंडी की डेस्क पर डालती है एंडी भी वही दिन चत्रिया हर रोज करती है इसी तरह एंडी को रनवे में काफी समय हो जाता है समय के साथ साथ एंडी काफी कुछ सीख लेती है एक दिन मिरांडा अपने काम को लेकर मायम ही जाती है एंडी का वे इसी वीकेंड अपने पिता के साथ जिनर था इसलिए वो काफी excited थी अगले सीन में हम एंडी को उसकी पिता रिचर्ड के साथ देखते हैं जहां रिचर्ड एंडी से कहते हैं कि तुम एक generous बनने वाली थी पर तुम इस वक्त कुछ और ही कर रही हूँ एंडी अपने पिता को समझाती हुई कहती है कि ये job उसकी लिए एक अच्छी opportunity है मीनवाइल एंडी को एक call आता है जो कि Miranda का होता है Miranda एंडी से कहती है मेरी flight cancel हो गई है क्योंकि यहां का मसम खराव है एगिन फिर भी मुझे new year काना है यहां सुनकर एंडी अपनी पिता के साथ डिनर को बीच में ही छोड़ती है और Miranda के लिए किसी private jet का इंतिजाम करने लगती है बहुत कोशिसों के बाद एंडी Miranda के लिए किसी भी jet का इंतिजाम नहीं कर पाती जब Miranda Miami से बापस आती है तो एंडी को खरी खोटी सुनाते हुए काफी बुरा बला कहती है यह सब सुनकर एंडी के आँखों में आसो आ जाते है एंडी रोती हुई सीधे Nigel के पास आती है और Miranda की बुराई करने लगती है जैसे कि एंडी जब कोई काम ठीक करती है तब Miranda एंडी को थेंक्यो तक नहीं बोलती लेकिन अगर कोई काम भी गड़ जाता है तो एंडी को बुरा बला कहती है इस पर Nigel एंडी को समझाते हुए कहता है कि Miranda ऐसी ही है वो नहीं बदलेगी और वो अपने काम में परफेक्ट है अगर यहां किसी को बदलने की जरूरत है तो वो तुम हो एंडी नाइजल की बातों पर धियान देती है और समझती है कि उसे बदलना होगा अगर उसे Miranda से थोड़ी सीवीज चाहिए तो यहां एंडी नाइजल से अपने लिए कुछ कपड़े लेती है दूसरी तरफ एंडी को लग रहा था कि साइद एंडी यह जौब छोड़ देगी लेकिन तब ही एंडी की एंट्री होती है जिसे देखकर एंडी का मुँ खुला रह जाता है क्योंकि एंडी का लुक एंड फैसन पूरी तरह से बदल गया था जिस वेसे वो काफी अट्रेक्टिव लग रही थी अब एंडी हर रोज एक नई फैसन स्टाइल में आने लगी जिसे देखकर मिरंडा भी एंडी से काफी इंप्रेस होने लगी एक दिन एंडी अपनी दोस्तों को कुछ गिफ्ट देती है जो उसे उसकी बोस मिरंडा ने दिये थे कुछ देर बाद एंडी को मिरंडा का कॉल आता है जिसके बाद एंडी तुरंत यहां से निकल कर जेम्स होल्ट नामक एक उभरते हुए फैसन डिजाइनर के यहां जाती है ताकि वो जेम्स से मिरंडा दौरा मंगाएगे इस स्केच्ट बुक को ले जाए यहीं एंडी की मुलकात होती है क्रिष्चियन थॉंसन नामक के एक मैगजीन राइटर से पहले तो एंडी सौक हो जाती है क्रिष्चियन काफी मस steadhaWeel राइटर था काफी दिर की बाद चीत के बार एंडी क्रिस्टिन को बाई कहकर चली जाती है अब धीरे धीरे एंडी ने मिरंडा के मन में अपनी जगह बना ली थी इसलिए इतने महीनों में पहली बार मिरंडा एंडी को अपने घर बुक लाने के लिए कहती है दरसल एमिली ही हरवार मिरंडा को बुग देने के लिए जाती थी लेकिन इस बार ये मौका एंडी को मिला था एंडी रात को एमिली से मिरंडा के घर की चाबी लेती है जिसके बाद एमिली मिरंडा को समझाती है कि उसे चुपचाब घर में जाकर बुक को एक टेबल पर रखना होगा जहां फूल रखे होंगे अगर तुम्हें मिरांडा ने गलती से भी देख लिया तो मिरांडा नाराज हो जाएगी यहीं नियब फॉलो करते हुए एंडी मिरांडा के घर जाती है लेकिन एंडी यहां घबर जाती है क्योंकि यहां कई टेबल थी जिनके उपर फूल रखे हुए थे एंडी को यहां किसी की आवाज आती है जो और किसी की नहीं बलकि मिरांडा की दो ट्विंस बेटियों की थी यहाँ यह twins एंडी से कहते हैं कि वो बुक देने के लिए उपर आ सकती है अब यहां एंडी घबरा जाती है क्योंकि Emily ने एंडी से कहा था कि अगर Miranda ने उसे गलती से भी देख लिया तो वो नाराज हो जाएगी खर यहां एंडी घबराते होए उपर चली जाती है तरफी एंडी देखती है कि मिरंडा और उसका पती जगढ रहे थे एंडी चुपके से अपने कदम पीजे ले थे कि तभी मिरंडा उसे देख लेती है एंडी तुरणत उस book को मिरंडा के पास छोड़ कर यहां से निकल जाती है अगले दिन जब एंडी ओफिस आती है तो उसे एमिली से पता चलता है कि मिरंडा रात की इंसिडेंट से बहुत गुस्से में है कहीं मिरंडो से जॉब से न निकाल दे जब एंडी अंदर जाती है तो मिरंडा उसे बहुत मुश्किल काम देती है ये काम था हैरी पोर्टर की बुख लाने का जो कि अभी तक पब्लिश नहीं हुई थी मिरांडा कहती कि मुझे मेरी बेटियों के लिए गो अनपब्लिश बुख चाहिए अगर तुमने असल नहीं किया तो तुम्हें यहाँ वापस आने की जुरूरत नहीं है अब मिरांडा ने एंडी को ये कामी सीली दिया था क्योंकि मिरांडा जानती थी कि एंडी ये नहीं कर सकती इसी वहाने मिरांडा एंडी को निकालने वाली थी हैर एंडी अपने और मिरांडा के सभी जानकारों को कॉल लगाती है पर कहीं बात नहीं बनती एंडी को एक बस पर Christian Thompson का नाम दिखता है जिसके बाद बुक Christian को कॉल लगा कर उससे Harry Potter की Unpublished book के बारे में पूचती है Christian कहता है कि साइड ये मुम्किन नहीं है अब एंडी पूरी तरह निडास हो गई थी यहां तक कि एंडी अपनी boyfriend Nate को भी बता देती है कि वो ये जोब छोड़ रही है कुछ ही देरवाद एंडी को Christian का कॉल आता है जहां Christian एंडी को बताता है कि मेरे दोस्त के दोस्त के पास Harry Potter की Unpublished script है ये बाद सुनकर एंडी काथी खूस हो जाती है जिसके बाद वो Christian से manuscript लेती है और Miranda के सामने पेस करती है जैसे ही मेरे देखती कि एंडी वाद की Harry Potter की Unpublished script लेकर आ गई है तो वो एकदम सोक रह जाती है सामको एंडी जब घर पहुंचती है तो Nate उसे जोब छोड़ने पर celebrate करने के लिए कहता है पर जैसा कि हम जानते हैं कि Christian की बड़ा से एंडी की यो जोब बच जाती है Nate इस वे से थोड़ा नाराज हो जाता है क्योंकि जब से एंडी को यो जोब मिली है तब से ये दोनों काफी कम समय एक दूसरे के साथ बिताते हैं हैर अगले दिन हम Emily को देख पाते हैं जिसे cold हो गया था यहां Emily एंडी को रात को होने वाले function के बारे में बताती है जिसमें उसी Miranda के साथ जाना है एंडी उस function में नहीं जाने वाली थी क्योंकि ये काम Emily का था एंडी अपने घर जाने के लिए निकलती है कि तभी Miranda का call आता है जिसके बाद वो वापस Miranda के पास पहुंसती है Miranda एंडी से कहती है कि Emily को cold है इसलिए तुम भी उस function में चरोगी और Emily की मदद करोगी Emily एंडी को एक book देती है जिसमें सभी guest की list थी और एंडी को book के सभी guest के नाम याद करने थे ताकि Miranda को किसी भी guest को पहचाने में दिक्कत ना हो खेर, function में एंडी भी समिन होती है जो भी unknown guest जिसके बारे में Miranda को नहीं पता होता उसके बारे में Emily Miranda को बताती है बागी guest की तरह एक और guest Miranda की तरह बढ़ता है Miranda Emily से उनके बारे में पूचती है पर एमिली नहीं बता पाती और घवराने लगती है बट थैंक्फुली एंडी उनके बारे में जानती थी इसलिए एंडी मिरंडा को बता देती है कि वो इंबेसेडर फ्रैंकलीन और उनकी वाइफ रिवेका है एमिली इस मदद के लिए एंडी को सुक्रिय कहती है खैरिस सब के बाद एंडी घर लोड़ती है और सबसे पहले नेट को बर्थडे विस्क करती है पर नेट को ये सब अच्छा नहीं लगता क्योंकि एंडी अपने रिलेशन को ठीक से नहीं निवा रही थी इसके बाद एंड इंडी को ठोड़ती है और कहती है कि अगर तुम इस मौखे को छोड़ना चाहती हो तो ये तुम्हारे उपर है अगले दिन एंडी ये बात एंडी को बताने की कोशिश करती है कि तभी एंडी का एक्सिडेंट हो जाता है जिसके बाद वो होस्पिटलाइज हो जाती है अपने जोस्तों को पैरिस जाने की बात बताती है जहां एंडी की मुराकात फिर से क्रिस्चन से होती है यहां क्रिस्चन एंडी से फलर्ट करता है और उसे किस करता है एंडी की फ्रेंड लीली यह देख लेती है जिसके बाद उसे लगता है कि एंडी नेट के साथ चीट कर र जहां बड़े लोग बड़ी पार्टियां होती है फैसन बीक में पार्टि के बाद नाइजिल एंडी से मिलता है और उसे बताता है कि जेम्स होल्ट जो की एक उभरता हुव फैसन डिजाइनर है उसने मुझे अपनी कमपनी में पार्टनर के लिए अप्रोच किया है एंडी ये सुनकर नाइजिल के लिए बहुत खुस होती है साथ ही मिरांडा को भी ये पता था फैसन बीक में क्रिस्टियन थॉम्सन भी होता है जिसके साथ एंडी अपनी नाइट स्पेंट करती है अगली सुबाइ एंडी को क्रिस्टियन द्वारा पड़ता चलता है कि मिरांडा को उसकी जोब से हटा कर उसकी जगह जैकलीन फोलेर को देने वाले हैं जो कि फ्रेंच रन्वे की एडिटर इंग चीफ है एंडी तुरनत यहां से निकलती है और मिरांडा को बताने की काफी कोशिश करती है कि उसे जोब से निकाले जाने वाला है पर वो मिरांडा को नहीं बता पाती में वाइल एक webinar मिरांडा अनौउंस करती है कि जैकलीन जेम्स होल्ट की कमपनी की न्यू क्रियेटिव डाइरेक्टर होगी यह बात सुनकर एंडी और नाइजल सौख रह जाते हैं क्योंकि जेम्स होट की कंपनी में यह पूजिशन नाइजल को मिलने वाली थी और यह बात नाइजल ने एंडी को भी बताय थी और यहां तो सब कुछ अलाग हो गया इस बात से नाइजल काफी दुखी हो जाता है वेट गाईज अगर आपको मुवी थोड़ी वह समझ नहीं आ रही हो तो मैं आखिर में सब के लिए करने वाला हूँ खेर जब मिरंडा लंचिन से बापस लोटती है तो वो एंडी से कहती है कि मैं पहले से जानती थी कि मुझे ये जोब से निकालने वाले हैं इसलिए मैंने एर्व को एक लेश्ट दिखाई जिसमें सभी काविल मोडल्स डिजाइनर थे अगर मिरंडा को जोब से हटाय जाता तो वो लोग भी मिरंडा के साथ जाते इसी वर्य से एर्व ने बापस मिरंडा को उसकी जोब दे दी लेकिन इस वैसे नाइजल का प्रमोसान रुख गया अब ये सब मिरंडा ने अपनी जोब बचाने के लिए क्या था एंडी को ये सब अच्छा नहीं लगता है जिसके बाद एंडी मिरंडा को छोड़कर अखे लिए नियू यूर्क आ जाती है और सबसे पहले अपने बॉइफ्रेंड नेट से मिलती है यहां एंडी को पता चलता है कि नेट को भी जोब मिल गई है जिसके लिए एंडी नेट को कॉंग्रेचुलेट करती है इस सब के बाद एंडी अपने लिए एक जनरलिस्ट की जोब ढूनती है और उसे ये जोब मिल भी जाती है क्योंकि मिरंडा ने एक मैगजिन में ये बताया था कि जो एंडी जैसी स्मार्ट लड़की को जोब नहीं देगा वो कोई बेवकूफ ही होगा इसी के साथ एंडी को एक बार फिट से मिरंडा मिलती है जिसे देखर एंडी उसे हाई कहती है पर मिरंडा को जब नहीं देती और अपनी कार में बैठकर एंडी को देखकर मुश्कुराती है ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है तो दोस्तों अब मैं आपको मूवी स्ट्रेट फोरवर्ड बताने वाला हूँ तो एंडी जो की जनरलिस्ट बनना चाहती थी उसे मिरंडा की जूनियर असिस्टेंट के रूप में जोब मिल जाती है और मिरंडा ने ये जोव एंडी को इसीली दी थी क्योंकि मिरंडा ने किसी ऐसे को experience नहीं कहता था जो fashion को नहीं जानता हो यहादे कि शुरुवात में एंडी को तो मिरंडा कौन है ये भी नहीं पता था खेर एंडी ये जोब करने लगती है क्योंकि एक जनरलिस्ट बने रहने से ज्यादा अच्छा अच्छा अपर्चुनेटी यहाँ थी धीरे धीरे एंडी अपने कामें परफेक्ट हो जाती है पर इस वैसे वो नेट को टाइम नहीं दे पाती एक दिन एमिली एक फंक्सन में एक गेस्ट का नाम नहीं बता पाती जिस वैसे Mirando को लगता है कि वो Paris Fashion Week में जाने के लिए परफेक्ट नहीं है इसलिए वो एंडी को चुनती है एंडी मना भी करती है क्योंकि Paris Fashion Week में जाने के लिए Emily काफी मेहनत कर रही थी बट after all एंडी जाने के लिए तयार हो जाती है क्योंकि Emily का accident हो जाता है इनी कुछ वजहों के वीच एंडी और Nate का break up हो जाता है जिसके बाद एंडी पैर ही चाती है Paris में उसे Nigel से पता सलता है कि उसका promotion होने वाला है क्योंकि James Holt ने Nigel को अपनी company में partner के लिए अप्रोच किया था दूसरी तरफ Miranda को पता था कि उसकी job जाने वाली है इसलिए Miranda ने इर्व और James Holt से बात करके अपनी job को safe कर लिया और Nigel की जगह Jacqueline Follett को James की company का new creative director बना दिया एंडी को Nigel के लिए बुरा लगता है लेकिन Miranda कहते कि तुमने भी Emily के साथ धोगा किया है एंडी ने ये से Miranda के कहने पर क्या था इसलिए वो अपनी गलती नहीं मानती और Miranda की junior assistant की job forward चली जाती है और वापस New York आकर journalist बन जाती है